हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल computer exam में। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप सभी के लिए काफी स्पेशल और काफी खास होने वाला है। आज के इस वीडियो में हम आपको टॉप 50 क्वेश्चन बताने वाले हैं जो कि केवल बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। फ्रेंड्स, बैंकिंग से संबंधित 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाले हैं आपको, जो कि आपके ट्रिपल सी के एग्जाम में एक बार नहीं, दो बार नहीं, बार बार पूछे जाते हैं। तो यही क्वेश्चन हम आपको आज बताने वाले हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुंचती रहे। और फ्रेंड्स, हम बता दें कि आप अगर January का या फिर February एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं 2021 में, तो ये वीडियो आप सभी के लिए काफी खास और काफी स्पेशल होने वाला है। आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, तो इसको लास्ट तक देखिएगा। सारे के सारे क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा भी वीडियो को स्किप नहीं करना है, पूरा लास्ट तक देखना है। और फ्रेंड्स बता दें कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने दो ई बुक का लिंक दिया हुआ है, जिसमें फर्स्ट वाले ई बुक में है 2000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन और सेकेंड वाले ई बुक में है 1000 मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन। तो उन दोनों में से भी एक आप जरूर ले लीजिएगा ताकि आप ट्रिपल सी में अच्छे से टॉप कर पाएं। और बिल्कुल हमारे वीडियोस को देखते रहिए, आप पिछले वीडियोस को भी देखते रहिए ताकि आप अच्छे से पास हो पाएं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं, देख लेते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है हमारा फ्रेंड्स, आरटीजीएस कब लॉन्च हुआ था? तो इसका राइट आंसर होगा friends option number A, March 2004। RTGS जब लॉन्च हुआ था फ्रेंड्स तो वो मार्च 2004 में आरटीजीएस लॉन्च हुआ था। अब नेक्स्ट देख लीजिए friends question number two. Question number two है हमारा फ्रेंड्स, सिक्के कौन जारी करता है? जो सिक्का होता है फ्रेंड्स उसे कौन जारी करता है? बैंकिंग से रिलेटेड सारे क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो खास करके इसमें सारे रुपए पैसों से रिलेटेड और बैंक से रिलेटेड सारे क्वेश्चन होंगे, तो इसको आपको समझना है, काफी जरूरी है आपके लिए। सिक्के कौन जारी करता है? जो आपके एक का, दो का और पांच का, दस का सिक्का जो होता है वो, वो किस, किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए है आरबीआई, ऑप्शन नंबर बी है भारत सरकार, ऑप्शन नंबर सी है planning commission, option number D है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा भारत सरकार द्वारा सिक्के को जारी कराया जाता है। क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिए फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर थ्री हमारा फ्रेंड्स, यूपीआई पिन कितने डिजिट का होता है? तो यूपीआई पिन कितने डिजिट का होता है फ्रेंड्स, ये आप सभी को पता होना चाहिए, हमने आपको पहले भी बता चुका है। पिछले वीडियोज को भी आपको देखते रहना है ताकि आपके लिए प्रिपेयर हो जाए। बाकी तो इसमें हम टॉप 50 क्वेश्चन बता ही रहे हैं और टोटल के टोटल जो भी क्वेश्चन है इसमें हम फ्रेंड्स ये बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन बता रहे हैं, तो उनको आप अच्छे से समझ लीजिए, ये आपके एग्जाम में काफी काम में आने वाले हैं। यूपीआई कितने डिजिट का होता है? तो 4 से 6 डिजिट होता है, इससे ज्यादा नहीं होता है और इससे कम नहीं होता है। तो ये आपको याद रखना है फ्रेंड्स। हम आपको साथ ही साथ आंसर भी दे दिए हैं, लेकिन आपको थोड़ा बहुत बता देंगे तो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित होगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए स्टूडेंट हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारे आने वाले रोज के नए वीडियोज आप तक पहुंचती रहे और आप अच्छे से ट्रिपल सी की तैयारी कर पाए। क्वेश्चन नंबर फोर देखना है अब आपको।
क्वेश्चन नंबर फोर है हमारा फ्रेंड्स, बैंक में अकाउंट खुलवाने के लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट है। जो बैंक में जो आपका अकाउंट खोलना होता है, जब आप बैंक में अकाउंट खुलवाने जाते हैं तो आपके लिए आवश्यक डॉक्यूमेंट कौन कौन से चाहिए होते हैं जिससे आपका अकाउंट खुल जाए। तो इसका राइट आंसर होता है फ्रेंड्स बोथ आईडी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ। आपका आईडी प्रूफ चाहिए एक और एड्रेस प्रूफ चाहिए, यहाँ पे इसका राइट आंसर बी होगा। तो अब देख लीजिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव है हमारा फ्रेंड्स, पीएमजेडीवाई यानी कि प्रधानमंत्री जन धन योजना में इकसठ लाख अधिविकर जो यहाँ पे ओवरड्राफ्ट दिया हुआ है सुविधा किसे उपलब्ध है? तो इसमें से किसको उपलब्ध होता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ए है परिवार के सिर्फ खाता धारक को, ऑप्शन नंबर बी है छह महीने तक खाता का संतोषजनक परिचालन, और सी है अठारह से साठ वर्ष के बीच के आयु हो, और डी है उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होगा बी। तो ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, छह महीने तक खाता का संतोषजनक परिचालन जो होता है उसको, उसके लिए सुविधा उपलब्ध होता है। तो ये आपको याद रखना है। अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और आप हमसे जुड़ जाइए ताकि आप अच्छे से ट्रिपल सी की तैयारी कर पाए। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिए। सिक्स है हमारा फ्रेंड्स, सेविंग अकाउंट न्यूनतम कितने राशि पर खुलता है? जो सेविंग अकाउंट होता है फ्रेंड्स वो कितने राशि पे खुल जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा friends zero balance. Saving account जो है वो जीरो बैलेंस पे भी खुल जाता है, तो ये आपको याद रखना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा फ्रेंड्स, बैंक किस पर ऋण नहीं देता है, यानी किस चीज पे ऋण नहीं देता है? तो यहाँ पे ऑप्शन है आभूषण पर, एलआईसी पॉलिसी पर और लॉटरी टिकट पर और एनएससी पर। तो इन सारे पे मिलता है फ्रेंड्स, बस ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, लॉटरी टिकट पे ऋण नहीं देता है, किसी लॉटरी पे बैंक ऋण नहीं देता है। क्वेश्चन नंबर एट देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा फ्रेंड्स, बीमा की आवश्यकता क्यों होती है? बीमा करवाने की आवश्यकता क्यों होती है फ्रेंड्स? तो यहाँ पे ऑप्शन है, आप समझ सकते हैं, ये काफी सिंपल से क्वेश्चन है, आप एग्जाम में जाएंगे टॉप करके चले आएंगे आसानी से पढ़ के। इस वीडियो को लास्ट तक देखिए, हम आपको बहुत ही क्वेश्चन बताने वाले हैं जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। बीमा की आवश्यकता होती है दुर्घटना होने पर सहारा के लिए और बचत के लिए और नुकसान की भरपाई करने के लिए, कभी कोई नुकसान हो गया तो उसका आप भरपाई कर सके इसके लिए। उपरोक्त सभी यहाँ पे इसका डी पे ऑप्शन है, इसी को राइट कर देना है आपको, वहां पे आपको एग्जाम में जाके इसी पे क्लिक करना है और यही सही करके आना है। तो उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है हमारा फ्रेंड्स, अधिकतम राशि का चेक कितना होता है, यानी कि सबसे बड़ा चेक अधिकतम राशि का चेक कितना होता है फ्रेंड्स? तो इसका ऑप्शन जो है एक लाख रुपए, एक करोड़ रुपए, दस करोड़ रुपए, कोई लिमिट नहीं होती। तो फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि चेक की लिमिट नहीं होती है, चेक में आप जितना चाहें उतना भर सकते हैं और जितना चाहें उतना अकाउंट में ले सकते हैं पैसा, तो इसका कोई लिमिट नहीं होता है। क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिए फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा फ्रेंड्स, पेटीएम का आविष्कार किसने किया है?
तो फ्रेंड्स ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका आंसर आपको हम बता दे रहे हैं। यहाँ पे एक आंसर भले ही लिखा है लेकिन इसको समझते रहिए और बाकी के हमारे सीरीज को भी देखते रहिए। पिछले वीडियोज में हमने बहुत सारे क्वेश्चन आपको बताए हैं जो कि आप पढ़ के ट्रिपल सी पास कर पाएंगे। और इसका फ्रेंड्स ये पार्ट थ्री है तो इसको भी आपको देख लेना है, आगे पार्ट फोर मिलेगा। और रोज इसको आपको सात बजे शाम को अटेंड करते रहना है class को, ताकि आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो जाए। तो फ्रेंड्स पेटीएम का आविष्कार किसने किया था, तो किसके द्वारा किया गया है, तो इसका राइट आंसर है विजय शेखर शर्मा। विजय शेखर शर्मा पेटीएम का आविष्कार किए थे, यानी कि इनके द्वारा किया गया है। क्वेश्चन नंबर इलेवन देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन हमारा फ्रेंड्स, बैंक किस पर ऋण देता है, किस चीज पे ऋण देता है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे राइट आंसर इसका होगा उपरोक्त सभी, शिक्षा पर, घर पर, आभूषणों पर, उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा डी। तो इस पे आपको क्लिक कर देना है, एग्जाम में जाना है, आपको थोड़ा भी नहीं घबराना है, एकदम आराम से आपको क्वेश्चन करना है, थोड़ा थोड़ा समझते रहना है क्वेश्चंस को। और जो क्वेश्चन नहीं आते हैं तो उनको अच्छे से, जो भी आपको ऑप्शन सही लगेगा उसमें से ऑप्शन जो भी सही लगता है उसी पे आप क्लिक करके आगे बढ़ जाएंगे। नेक्स्ट देख लीजिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है हमारा फ्रेंड्स, उमंग ऐप निम्नलिखित में से किन सेवाओं को प्रदान करती है? उमंग ऐप जो होता है फ्रेंड्स वो किस सेवाओं को प्रदान करता है? कर भुगतान, एलपीजी सेवा, पेंशन सेवा, उपरोक्त सभी। तो सिंपल सा बात है फ्रेंड्स, इसमें बहुत सारे सर्विसेज इंक्लूड हैं जो गवर्नमेंट की तरफ से हमारे होते हैं, तो इसमें सारा जो ऑप्शन है ये सारा सही हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा, उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देख लीजिए। थर्टीन है हमारा फ्रेंड्स, एटीएम का पासवर्ड किसे बताना चाहिए? तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स थोड़ा सा अलग है, लेकिन आपको समझना चाहिए, ये समझ के आपको कंफर्म होगा। तो पुत्र यहाँ पे ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर ए है पुत्र पुत्री, और बी है पति पत्नी, सी है माता पिता, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स ये सिक्योरिटी पर्पज पे आपको किसी को नहीं बताना चाहिए, लेकिन आप जिस पे पूरा विश्वसनीय है जिससे रिलेटेड, तो उनको आप बता सकते हैं, जो आपके खास हैं बहुत उनको बता सकते हैं। लेकिन यहाँ पे बैंक तो यही कहता है कि किसी को आप अपना पासवर्ड मत बताइए एटीएम का, ताकि आपसे आपके एटीएम के साथ कोई छेड़खानी ना हो। तो इसीलिए फ्रेंड्स ये क्वेश्चन इस तरह से सूट करेगा और अच्छे से इसका आंसर आपको करके आना है, उपरोक्त में से कोई नहीं, किसी को नहीं बताना चाहिए। नेक्स्ट नेक्स्ट हमारा फ्रेंड्स, बैंक में कितने रुपए जमा करने पर पैन कार्ड मांगा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा पचास हजार या उससे अधिक। पचास हजार से ज्यादा अगर आपके बैंक में पैसा आने लगता है तो आपको पैन कार्ड की जरूरत पड़ती है, पैन कार्ड आपको बनवा लेना चाहिए उसके लिए। फिफ्टीन देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन हमारा फ्रेंड्स, ओटीपी की समय सीमा क्या होती है? तो इसका राइट आंसर होगा दस मिनट। दस मिनट में आपका ओटीपी और इनवैलिड हो जाता है, वो आप फिर से ट्राई करेंगे तो आप फिर से नहीं होगा, फिर से आपको रिसेंड करवाना पड़ेगा। अब नेक्स्ट देख लीजिए, थोड़ा भी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, लास्ट तक देखिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए स्टूडेंट हैं तो जरूर से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि आप अच्छे से तैयारी कर पाए।
सिक्सटीन है हमारा फ्रेंड्स, पीओपी थ्री का पोर्ट नंबर है। पीओपी थ्री क्या होता है friends? Post office protocol. Post office protocol का पोर्ट नंबर है, कितना पोर्ट नंबर इसमें होता है? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा 110 पोर्ट नंबर होता है। पोर्ट नंबर इसमें कितने होते हैं? 110। अब नेक्स्ट 17 है हमारा फ्रेंड्स, अगर आप बैंक में जाली नोट लेकर जाते हैं तो क्या होता है? तो यहां पे ऑप्शन है आपको जेल जाना पड़ेगा, उसके बाद से उसके बदले में आपको असली नोट मिलेंगे, और सी है बैंक में जमा कर लेगा और उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी, डी है बैंकों से आपको वापस कर देगा। तो इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स बैंक में, बैंक से जमा कर लेगा और उसकी कोई वैल्यू नहीं होगी। तो यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट है हमारा फ्रेंड्स 18, यूपीआई किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? जो आप यूपीआई यूज करते हैं फ्रेंड्स वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? जैसे कि आप जो भी गूगल पे, फोन पे यूज करते हैं तो उसमें आपको यूपीआई एक बनाना पड़ता है, बैंकिंग से रिलेटेड ऑनलाइन बैंकिंग करना चाहते हैं फ्रेंड्स तो, तो वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसके ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, बी है शक्तिकांत दास, सी है रघुराम राजन और डी है उर्जित पटेल। तो इसका राइट आंसर होगा उर्जित पटेल, इन्होंने इसको लॉन्च किया है और ये हम सभी के लिए काफी हेल्पफुल साबित होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 19 हमारा फ्रेंड्स, ई गवर्नेंस एक प्रत्यक्ष तंत्र है क्योंकि, ई गवर्नेंस एक प्रत्यक्ष तंत्र है क्योंकि, इसका क्या मतलब होगा फ्रेंड्स? यहां पे राइट आंसर इसका होगा इसमें बिचौलिया की मध्यस्थता नहीं होती है। ई गवर्नेंस जो होता है फ्रेंड्स इसमें बिचौलिया की यानी कि बीच, बीच वाले किसी पर्सन की मध्यस्थता यानी कि बीच में कोई भी नहीं रहता है, डायरेक्ट ई गवर्नेंस से बिजनेस हो सकता है। 20 देख लीजिए फ्रेंड्स, 20 हमारा फ्रेंड्स, बैंक मित्र कौन होता है? बैंक का मित्र कौन होता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ए है फ्रेंड्स बैंकों द्वारा अनुबंधित बैंकिंग संवाददाता, बी है यहाँ पे बैंक कर्मचारी, सी है बैंक का ग्राहक, डी है बैंक सुरक्षा गार्ड। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बैंकों द्वारा अनुबंधित बैंकिंग संवाददाता। तो अब नेक्स्ट देख लीजिए फ्रेंड 21, अगर आप हमारे चैनल पर नए मेहमान हैं तो हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लेना है ताकि हमारे आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक टाइम पे पहुंचती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट देख लीजिए। नेक्स्ट है हमारा फ्रेंड्स डेबिट कार्ड क्या है? डेबिट कार्ड क्या होता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ए है प्लास्टिक का एक कार्ड, बी है एटीएम में इस्तेमाल कर सकते हैं इसको डेबिट कार्ड को, सी है इसका इस्तेमाल के लिए पहले से पैसा होना चाहिए, और डी है ऑल ऑफ एबव। तो इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ एबव। यहाँ पे भले ही आपको आंसर मिल जा रहा है फ्रेंड्स, लेकिन आपको थोड़ा सा अच्छे से समझना है। हम जानबूझ के आंसर देख दे दिए हैं यहाँ पे कि आप कंफ्यूज नहीं होंगे और अच्छे से पढ़ लेंगे। अब नेक्स्ट देख लीजिए, चेक की राशि कैसे प्राप्त कर सकते हैं? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा खाते में जमा करके और सीधे कैश काउंटर से। अब नेक्स्ट देख लीजिए फ्रेंड्स 23, भीम ऐप के द्वारा एक दिन में कितना पैसा भेजा जा सकता है? तो ये हम आपको पहले भी बता चुके हैं। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी चालीस हजार। तो इस पे आपको एग्जाम में टिक करके आना है, थोड़ा भी नहीं सोचना है, आपको बिंदास होके इस पे टिक कर देना है, आप अच्छे से पास हो जाएंगे और अच्छे से इसका नंबर मिल जाएगा आपको। अब नेक्स्ट देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 24 है हमारा फ्रेंड्स, बैंक को इंटरनेट से कब अटैच किया गया? जो हमारा बैंक है फ्रेंड्स उसको इंटरनेट द्वारा कब से अटैच किया गया, कब से जोड़ा गया दोनों को? तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ छियानवे। उन्नीस सौ छियानवे आपको टिक करके आना है। यहाँ पे आपको ध्यान रखने वाली बात है कि आपको याद कर लेना है ना उन्नीस सौ चौरानवे ना उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ छियानवे। और यहाँ पे इसको राइट आंसर पे क्लिक कर देना है और आगे बढ़ जाना है। नेक्स्ट देख लीजिए ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव है हमारा फ्रेंड्स, लघु खाते में स्वीकार की गई अधिकतम राशि। लघु खाते में स्वीकार की गई अधिकतम राशि कितनी होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन से इसके बीस हजार, तीस हजार, पचास हजार, तो इसका राइट आंसर होगा पचास हजार। लघु खाते में स्वीकार की गई अधिकतम राशि कितनी होगी? पचास हजार। ये सारे के सारे क्वेश्चन आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा भी मिस नहीं करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, काफी जरूरी क्वेश्चन है आपके लिए, ये आप तैयार करके जाइए, एग्जाम में अच्छे से टॉप कर लेंगे। ट्वेंटी सिक्स देख लीजिए, आधार सीडिंग क्या है? 26 हमारा फ्रेंड्स, आधार सीडिंग क्या है? तो इसके राइट आंसर क्या होते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख लीजिए तीनों के तीनों ऑप्शन इसमें सही होंगे। आधार कार्ड को पोस्ट ऑफिस से जोड़ना, आधार कार्ड को गैस कनेक्शन से जोड़ना, आधार कार्ड को बैंक खाता से जोड़ना और उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। ये आधार सीडिंग का मतलब ये हुआ। अब यहाँ पे आपको समझ लेना है और ये सारे अगर आपके पास ऑप्शंस रहेंगे एग्जाम में तो उस पर आपको क्लिक करना है, बिल्कुल घबराना नहीं है, बिंदास होके एकदम कूल होके आपको एग्जाम देना है। पहले आपको क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ना है, एक दो बार पढ़ना है और जल्दी से आपको आंसर समझ के टिक कर देना है। सत्ताईस देख लीजिए, सत्ताईस हमारा फ्रेंड्स, चेक का भुगतान कौन रोक सकता है? चेक का जो भुगतान होता है फ्रेंड्स उसे कौन रोक सकता है? ऑप्शन नंबर ए जिस बैंक का चेक हो वह बैंक, और बी है जारी करने वाला व्यक्ति, सी है जिसके नाम का चेक होता है वो, और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका राइट आंसर होगा जारी करने वाला व्यक्ति। यहां पे अब ये सोचने वाली बात है, आपको अच्छे से समझ लेना है। चेक का भुगतान वही करता है, रोक सकता है, यानी कि भुगतान रोक सकता है जो उसको जारी किया है, यानी कि एक्टिवेट किया है, उसने चेक काटा है। अट्ठाईस देख लीजिए, पीएमजेडीवाई में ओवरड्राफ्ट की सुविधा किसको मिलती है? ऐसा क्वेश्चन हमने अभी बताया है आपको। तो यहाँ पे पीएमजेडीवाई का full form होगा फ्रेंड्स प्रधानमंत्री जन धन योजना में ओवरड्राफ्ट की सुविधा किसको मिलेगी? छह माह तक इन खातों में संतोषजनक परिचालन के पश्चात ये सुविधा आपको मिलेगी। उनतीस देख लीजिए, उनतीस हमारा फ्रेंड्स, बिना बैंक खाते का एनईएफटी से कितना पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं? बिना बैंक के खाते का, बैंक खाते का एनईएफटी से कितना पैसा आप ट्रांसफर कर सकते हैं? तो इसका राइट आंसर होगा पचास हजार रुपए एनईएफटी से ट्रांसफर कर सकते हैं बिना बैंक खाते का। तो थर्टी देख लीजिए फ्रेंड्स, थर्टी हमारा फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत कब हुई? तो फ्रेंड्स कब से इसकी शुरुआत हुई है? तो यहाँ पे आपके सामने आंसर है 28 अगस्त 2014। प्रधानमंत्री जन धन योजना की शुरुआत 28 अगस्त 2014 से हुई है। अब नेक्स्ट देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 31 है हमारा फ्रेंड्स, पीएमजेजेबीवाई प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में भाग लेने की निर्धारित आयु सीमा कितनी होती है? तो इसके ऑप्शन है 18 से 50 ईयर या फिर 55 ईयर तक आप इसमें भाग ले सकते हैं। 32 हमारा फ्रेंड्स, बैंक ड्राफ्ट कौन जारी करता है? यहाँ पे ऐसा क्वेश्चन हमने बता दिया आपको, लेकिन ये थोड़ा सा अलग है। बैंक का ड्राफ्ट कौन जा, कौन जारी करता है? तो यहाँ पे ऑप्शन है कोई भी बैंक, कोई भी बैंक बैंक, बैंक का ड्राफ्ट जारी कर सकता है। 33 देख लीजिए। 33 हमारा फ्रेंड्स, यूपीआई द्वारा मनी भेजने को क्या कहते हैं? यूपीआई द्वारा जो मनी भेजा जाता है, जब सेंड किया जाता है मनी किसी बैंक में या फिर किसी पर्सन के पास, तो उसे क्या कहा जाता है? तो ऑप्शन नंबर ए है पुल, ऑप्शन नंबर बी है पुश और ऑप्शन सी है पे और ऑप्शन नंबर डी है सेंड। तो इसका राइट आंसर फ्रेंड्स आपको पे और सेंड पे बिल्कुल नहीं जाना है, ये काफी समझने वाली बात है। यहाँ पे इसका राइट आंसर होता है पुश, यानी कि अगर आप पैसे भेज रहे हैं तो उसको पुश करना कहा जाएगा। यूपीआई के थ्रू अगर आप पैसे भेज रहे हैं तो उसे पुश कहा जाएगा, और अगर आप पैसे ले रहे हैं यानी कि रिसीव कर रहे हैं, आपके पास जो पहुंच जाता है तो उसको पुल कहा जाएगा। तो ये आपको याद रखना है। 34 देख लीजिए। 34 है हमारा फ्रेंड्स, एनईएफटी की टाइमिंग क्या है? एनईएफटी की टाइमिंग क्या होती है फ्रेंड्स? तो 24 इंटू सेवन यानी कि सातों दिन 24 घंटे आप इसका यूज कर सकते हैं और इससे काफी पैसे भेज सकते हैं। अब 35 देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर 35 है हमारा फ्रेंड्स, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बनाई गई अधिकतम राशि की नोट, यानी कि सबसे बड़ी नोट कितने तक बनाई गई है भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा फ्रेंड्स? तो यहाँ पे राइट आंसर इसका होगा 2000। यहाँ पे बी का ऑप्शन आपको टिक कर देना है, ये आप सभी को पता है। तो अब 36 देख लीजिए। 36 हमारा फ्रेंड्स, उमंग एप्लीकेशन की शुरुआत कब हुई, यानी कि उमंग एप्लीकेशन को कब लॉन्च किया गया था? तो 23 नवंबर 2017 को उमंग ऐप का शुरुआत किया गया था, यानी कि एप्लीकेशन को इस लॉन्च किया गया था, उमंग एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया था। तो फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए स्टूडेंट हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप ट्रिपल सी की तैयारी अच्छे से कर पाएं। चाहे आप कभी भी ट्रिपल सी की तैयारी कर रहे हैं फ्रेंड्स, तो ये वीडियो आपको बहुत ही मददगार साबित होगा। आप कभी भी एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपको लास्ट तक देखना है, हमारे पिछले वीडियोज को भी उठा के देखना है ताकि आप अच्छे से पास कर पाए ट्रिपल सी अच्छे से। थर्टी सेवन देख लीजिए। थर्टी सेवन हमारा फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना में बीमा धारक की मृत्यु हो जाने पर कितनी राशि का भुगतान किया जाता है? तो इसके ऑप्शन है दो लाख, ऑप्शन नंबर बी है तीन लाख, ऑप्शन सी है एक लाख और ऑप्शन नंबर डी है ए एंड सी दोनों। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा फ्रेंड्स दो लाख। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा दो लाख। अब थर्टी एट देख लीजिए। थर्टी एट हमारा फ्रेंड्स, पीएमजेडीवाई यानी कि प्रधानमंत्री जन धन योजना कब लॉन्च हुआ? तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा 28 अगस्त 2014, इसका यही आंसर होगा और आपको इसी पे टिक करके आना है, थोड़ा भी आपको सोचना नहीं है और आपको अच्छे से इसको कंफर्म कर लेना है और वीडियो को लास्ट तक देखना है ताकि आपको सब कुछ समझ में आ जाए। 39 देख लीजिए।
39 है हमारा फ्रेंड्स, उमंग ऐप कितनी भाषाओं को सपोर्ट करता है? यानी कि अगर यहाँ पे क्वेश्चन, यही क्वेश्चन दूसरी तरीके से भी पूछ देता है फ्रेंड्स, उमंग ऐप कितने भाषाओं में लॉन्च किया गया है, तो ये दोनों एक ही क्वेश्चन है फ्रेंड्स, तो इसका राइट आंसर होगा तेरह, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। उमंग ऐप तेरह भाषाओं में सपोर्ट करता है, तेरह भाषाओं को सपोर्ट करता है और तेरह भाषाओं में लॉन्च किया गया है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी है हमारा फ्रेंड्स, यूएसएसडी और एनडब्ल्यूपी लॉन्च्ड बाय, यानी कि ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, तो इसका राइट आंसर होगा एनपीसीआई। तो यहां पे आपको ध्यान रखना है। अब नेक्स्ट देख लीजिए क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 है हमारा फ्रेंड्स, जब कोई व्यवसाय यानी कि कोई भी व्यवसाय अपने उत्पादकों को उत्पादों को इंटरनेट पर उपभोक्ता को बेचता है, इस प्रकार का वाणिज्य होता है। तो जब कोई व्यवसाय अपने उत्पादों को यानी कि अपने मटेरियल को, कोई भी सामान हो उनका इंटरनेट पर उपभोक्ता को बेचता है, जो खरीदार होते हैं उनको बेचता है, तो इस प्रकार का वाणिज्य जो होता है वो क्या कहा, कहा जाता है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे ऑप्शन है बी टू बी और ऑप्शन नंबर बी है सी टू बी और ऑप्शन सी है बी टू सी और ऑप्शन नंबर डी है इंटरप्राइज कॉमर्स। तो इसका राइट आंसर होगा option number C B to C, business to customer, यानी कि डायरेक्ट बिजनेस वाले बिजनेसमैन कस्टमर से मिलके उसको बेच देते हैं, अपना सामान वहां पे दे देते हैं। 42 देख लीजिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 42 है हमारा फ्रेंड्स, क्रेडिट कार्ड में एआरपी क्या है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा एनुअल परसेंटेज रेट और इंटरेस्ट रेट, इसका मतलब होगा फ्रेंड्स एआरपी का। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बोथ, यानी कि दोनों के दोनों। यहाँ पे आप 43 देखना है अब आपको। 43 है हमारा फ्रेंड्स, बैंक के लॉकर में रखी गई वस्तु का मालिक कौन होता है? बैंक के लॉकर में जो भी वस्तु या सामान रखे गए होते हैं उनका मालिक कौन होता है? ए है सरकार, बी है बैंक और सी है वह खुद जिसका वस्तु रहता है और डी है उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर होता है फ्रेंड्स कि जब भी आप बैंक में कोई पैसा जमा करते हैं तो उसका मालिक कौन होता है? ना सरकार होता है, ना बैंक के कर्मचारी होते हैं, उसके मालिक केवल आप होते हैं। यानी कि यही क्वेश्चन यहाँ पे पूछ रहा है, इसको आपको समझना है। यहाँ पे आपको सरकार और बैंक नहीं करना है, वह जिस वह खुद जिसका वस्तु रहता है वही उसका मालिक होता है। मालिक पूछ रहा है फ्रेंड्स, ये नहीं पूछ रहा है कि रख दिया तो किसकी जिम्मेदारी है। अमाउंट अपना डाल देते हैं बैंक में तो बैंक की जिम्मेदारी होती है, सरकार की जिम्मेदारी होती है, लेकिन उसमें रखा गया सामान का कौन मालिक है तो ये आप खुद होते हैं जो आप अपना अमाउंट उसमें रखते हैं। 44 देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर 44 है हमारा फ्रेंड्स, क्रेडिट करना किससे संबंधित है? क्रेडिट करना किससे संबंधित होता है फ्रेंड्स? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा बैंक में पैसे जमा करने से रिलेटेड होता है क्रेडिट करना। क्रेडिट करना मतलब बैंक में पैसे जमा करना। तो फ्रेंड्स ये आज के 44 काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके बैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चन है। अब कुछ क्वेश्चन हमने इसमें प्लस किया है जो कि सोशल मीडिया से रिलेटेड है, तो वो भी आप देख लीजिए, 8-10 क्वेश्चन उसके भी हैं तो उनको भी आप देख लीजिए। 45 देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपसे सोशल मीडिया से रिलेटेड क्वेश्चन हमने दो चार रख दिए हैं कि आप थोड़ा सा इसमें भी अच्छे से समझ लेंगे। तो यहाँ पे 45 है हमारा फ्रेंड्स, रीट्वीट किसे कहते हैं? रीट्वीट यानी कि फिर से ट्वीट करना किसे कहते हैं? ऑप्शन नंबर ए है दोबारा ट्वीट करना, ऑप्शन नंबर बी है किसी के ट्वीट दोबारा शेयर करना, यानी कि कोई ट्वीट किया गया है ट्विटर पे उसको फिर से शेयर करना रीट्वीट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर सी है किसी के ट्वीट पर रिप्लाई करना और डी है उपरोक्त सभी। तो यहां पे समझने वाली बात है फ्रेंड्स, अगर आपको लगेगा रीट्वीट करना यानी कि दोबारा से ट्वीट करना, यहां पे ये आंसर बिल्कुल गलत हो जाएगा। दोबारा ट्वीट करना, इस पे आपको क्लिक नहीं करना है एग्जाम में। किसी के ट्वीट को दोबारा शेयर करना, यानी कि एक बार किसी ने ट्वीट कर दिया है उसे शेयर करने को रीट्वीट इसमें ट्विटर में कहा जाता है। 46 देख लीजिए फ्रेंड्स, ये सारे सोशल मीडिया से क्वेश्चन है जो कि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब देख लीजिए 46, क्वेश्चन नंबर 46 है हमारा फ्रेंड्स, ट्विटर में हैश का उपयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर ए है किसी विषय पर चर्चा के लिए, ऑप्शन नंबर बी है किसी व्यक्ति को टैग करने के लिए, सी है किसी को संदेश भेजने के लिए और डी है इसका उपयोग सभी ट्वीट में अनिवार्य है। तो इसका राइट आंसर होगा किसी विषय पर चर्चा के लिए। अब नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट है हमारा फ्रेंड्स, टेलीग्राम समूह में सदस्यों की अधिकतम संख्या होती है, यानी कि टेलीग्राम ग्रुप जो होता है, टेलीग्राम एप्लीकेशन होता है फ्रेंड्स, जैसे कि व्हाट्सएप होता है उसमें एक ग्रुप बनता है तो उसमें 256 लोग ही बस जुड़ पाते हैं, लेकिन यहाँ पे अगर टेलीग्राम का ग्रुप बन जाए तो उसमें कितने लोग जुड़ेंगे फ्रेंड्स, ये आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आजकल के बहुत ही कम स्टूडेंट आप लोग टेलीग्राम चलाते होंगे या फिर जानते हैं, लेकिन ये आगे चल के बहुत ही फेमस होने वाला है, आज के समय में भी बहुत फेमस है और टेलीग्राम के यूज से बहुत कुछ हो रहा है, ये आपको भी जानना चाहिए। तो इसमें फ्रेंड्स देखिए व्हाट्सएप में होता है 256 लोग ही जुड़ पाएंगे एक ग्रुप में, लेकिन यहाँ पे फ्रेंड्स 2 लाख लोग जुड़ सकते हैं टेलीग्राम समूह में। टेलीग्राम जो समूह होता है टेलीग्राम का, उसमें 2 लाख लोग जुड़ जाएंगे, 2 लाख लोगों का ग्रुप बन जाता है। तो ये आपको ध्यान रखने वाली बात है। दो हज-, दो सौ के लिखा गया है, के का मतलब हजार हो गया, यानी कि 200 के यानी कि दो सौ हजार यानी कि 2 लाख। अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा फ्रेंड्स व्हाट्सएप ग्रुप में अधिकतम कितने सदस्य हो सकते हैं, तो यहाँ पे हमने अभी बताया आपको, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है 256। व्हाट्सएप में केवल 256 ही होते हैं और यहाँ पे 47 देख लीजिए, इसमें टेलीग्राम समूह में फ्रेंड्स 2 लाख लोग होते हैं। तो यही आंसर में इन दोनों के फर्क है, व्हाट्सएप में 256 और टेलीग्राम में 2 लाख। अब नेक्स्ट देख लीजिए 49, 49 हमारा फ्रेंड्स, इंस्टाग्राम के फाउंडर कौन है। इंस्टाग्राम जो है फ्रेंड्स, जो आप सभी यूज करते हैं, उसके फाउंडर कौन है, उसके मालिक कौन है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है Kevin Systrom and Mike Krieger. तो इसका राइट आंसर यही होगा, इस पे आपको क्लिक करके आना है। इंस्टाग्राम के फाउंडर है Kevin Systrom and Mike Krieger. तो अब नेक्स्ट देख लीजिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, 50 हमारा फ्रेंड्स, ट्विटर क्या है। ट्विटर क्या होता है फ्रेंड्स, ये हमने क्वेश्चन आपको बता चुका है पहले भी। तो ये होता है micro blogging, option number C इसका राइट आंसर होगा, माइक्रो ब्लॉगिंग ट्विटर को कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 51 देख लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम दो चार क्वेश्चन बढ़ा दिए हैं कि आपके लिए अच्छा होगा। यहाँ पे 51 देख लीजिए, फेसबुक क्या है, ऑप्शन नंबर ए है इसका सर्च इंजन, बी है ब्राउजर, सी है मैसेंजर और डी है सोशल मीडिया। तो फेसबुक जो है फ्रेंड्स वो सोशल मीडिया होता है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होता है। आपको इसी पे क्लिक करना है, सोशल मीडिया से जुड़ने के लिए सोशल मीडिया एप्लीकेशन होता है फेसबुक। अब 52 देख लीजिए, 52 है हमारा friends Twitter original name. Twitter का ओरिजिनल नेम क्या होता है फ्रेंड्स, ये आप सभी को पता नहीं होगा, लेकिन हम आपको बता दें काफी अलग है, ये डिफरेंट है क्वेश्चन और ये बार बार एग्जाम में पूछा जा रहा है। ट्विटर का ओरिजिनल नाम क्या होता है फ्रेंड्स, तो इसका ओरिजिनल नाम होता है स्टेटस। स्टेटस आपने बहुत बार सुना होगा नाम, लेकिन ट्विटर का ओरिजिनल नाम होता है स्टेटस, तो इसको आपको याद रखना है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि ये आपके आज के टॉप 50 प्लस क्वेश्चन थे, इसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन 50 क्वेश्चन लगभग लगभग यानी कि 40, 46 क्वेश्चन बैंकिंग से रिलेटेड थे और ये कुछ 8-10 क्वेश्चन सोशल मीडिया से रिलेटेड है जो कि आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित होने वाले हैं। और ऐसे ही क्वेश्चन आपको देखना है अगर, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आप ट्रिपल सी की तैयारी अच्छे से कर पाएं और हम आपको ऐसे ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताते रहें। और फ्रेंड्स हम आपको बता दें कि हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दो ई बुक का लिंक है, जिसमें कि फर्स्ट वाले ई बुक में है 2000 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि काफी इंपॉर्टेंट है, उसको अगर आप पढ़ लेते हैं तो आप ट्रिपल सी में आसानी से टॉप कर लेंगे अगर आप एक बार उसको ले लेते हैं। और दूसरे वाले ई बुक में 1000 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, तो वो दोनों आप सभी के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, उन दोनों में से भी आपको एक जरूर ले लेना है ताकि आप ट्रिपल सी की तैयारी केवल 8-10 दिनों में या फिर 4-5 दिनों में ही कर पाएं। तो मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही अगले वीडियो में। अगर आप हमारे चैनल पर नए स्टूडेंट हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं ऐसे ही वीडियो में। Thank you friends.